नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महा'डिबेट का, जिसमें हम बात करेंगे सड़क पर हो रही सियासत की। एमपी को आज दस हजार करोड़ की नेशनल हाईवे परियोजनाओं की सौगात मिली है। इन परियोजनाओं से प्रदेश के विकास को विकास को रफ्तार मिलेगी। उद्योग से लेकर कृषि तक हर क्षेत्र को मिलेगा फायदा, लेकिन Congress को इस पर भी ऐतराज है। सड़कों की सौगात पर भी शुरू हो गई है सियासत। सड़कें मुसाफिरों को उनकी मंजिल तक ही नहीं पहुंचाती, ये किसी भी देश की अर्थव्यवस्था का आधार होती हैं। मजबूत रोड नेटवर्क से विकास को रफ्तार मिलती है। मध्य प्रदेश का रोड नेटवर्क भी लगातार बढ़ रहा है। आज केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री nitin gadkari ने मध्य प्रदेश को दस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की नेशनल हाईवे परियोजनाओं की दी है सौगात। सीएम डॉक्टर mohan yadav की मौजूदगी में nitin gadkari ने भोपाल और jabalpur में सात सौ किलोमीटर से ज्यादा लंबी चौबीस सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास किया। nitin gadkari ने भोपाल में आठ हजार अड़तीस करोड़ की पंद्रह नेशनल हाईवे परियोजनाओं का शिलान्यास किया, तो jabalpur में दो हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ की नौ परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इस मौके पर गडकरी ने यह भी कहा कि दो हज़ार चौबीस खत्म होने तक मध्य प्रदेश में तीन लाख करोड़ की परियोजनाएं पूरी की जाएंगी। उन्होंने एमपी के रोड नेटवर्क को अमेरिका के बराबर करने की बात भी कही।
मुझे खुशी है कि मध्य प्रदेश का नेशनल हाईवे का रोड नेटवर्क काफ़ी अच्छा हो रहा है। हम करीब तीन लाख करोड़ रुपए के दो हज़ार चौबीस समाप्त होने तक कार्य पूरे करेंगे, शुरू करेंगे या समाप्त करेंगे। और इसलिए विश्वास है कि मैं आप सबको ये विश्वास दिलाना चाहता हूं कि दो हज़ार चौबीस जब समाप्त होगा तो मध्य प्रदेश का नेशनल हाईवे का रोड नेटवर्क अमेरिका के बराबर होगा, ये मैं आपको विश्वास के साथ।
तो एमपी को सड़क परियोजनाओं की सौगात मिलने पर सीएम डॉक्टर mohan yadav भी काफी खुश हैं। उन्होंने कहा कि इन परियोजनाओं से सत्रह जिलों को लाभ होगा, प्रदेश के विकास को मिलेगी नई रफ्तार।
हमारे लगभग सत्रह जिले इससे लाभान्वित हो रहे हैं। सत्रह जिलों के अंदर अलग-अलग प्रकार से, और खास करके चंबल का बेल्ट, मालवा का बेल्ट, ये तो इसके अंदर जितने राजमार्ग है और अपने नगर के किनारे बसे हुए मार्ग है, जैसे मुरैना हो, भिंड हो या ऐसे कई ब्यावरा हो, सबके बाईपास मार्ग बनाने का काम इसी के साथ हो रहा है।
तो जिस एमपी के बारे में कभी कहा जाता था कि यहां सड़क पर गड्ढे नहीं गड्ढों में सड़क है, आज वो एमपी रोड नेटवर्क के मामले में अमेरिका से मुकाबला कर रहा है। ये खुशी की बात होनी चाहिए, लेकिन लेकिन Congress को इस पर भी ऐतराज है। प्रदेश Congress अध्यक्ष जीतू पटवारी प्रदेश को मिली परियोजनाओं पर तंज कस रहे हैं, तो बीजेपी इसे Congress की आत्मग्लानि बता रही है।
हर चीज टोल से, उसका नाम है nitin gadkari. तो इधर सरकार जीएसटी से केंद्र का बजट बनाती है, जो आम आदमी के जेब से पैसा जाता है। पहले इनकम टैक्स देता था उद्योगपति, जो इनकम होती थी वो देता था। अब सरकार को अर्थ की मदद करते हैं आम आदमी, जो जीएसटी के माध्यम से खाना खाते हैं, नाश्ता करते हैं, उसमें से निकल के जाता है। तो वो जनता से ज्यादा पैसा ले रहे हैं और फिर वही जनता रोड पे चलती है तो फिर टोल से पैसे लेते हैं, ब्रिज पे चलती है तो टोल से पैसे लेते हैं। तो ये किस तरीका फिनोमा है?
नहीं देखिए, दस हजार करोड़ की जब सौगातें मध्य प्रदेश को मिलेंगी तो जीतू पटवारी कैसे खुश होंगे? Congress की तो ये खीज कहें या Congress को अपने अंदर की आत्मग्लानि कहें कि Congress की सरकारों ने इस तरह के विकास कार्य क्यों नहीं किए। तो जो जीतू पटवारी जिस लॉजिक से पार्टी गई तेल लेने कहते हैं, उसी तरीके से ये बयानबाजी करते हैं। ये मध्य प्रदेश के लिए सौभाग्यशाली दिन है। मध्य प्रदेश के आर्थिक ग्रोथ का इंजन ये सड़कें बनेंगी और मध्य प्रदेश के रहवासियों के लिए।
तो सुना आपने दोनों ही पक्ष के नेताओं को। सौगात पर भी अब मध्य प्रदेश में सियासत हो रही है, सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है, लेकिन Congress बेहाल है। प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी कह रहे हैं कि सिर्फ टोल पर टोल वसूला जा रहा है और बीजेपी ये कह रही है कि एक वक्त वो था Congress के राज में जब सड़क नहीं थी बल्कि गड्ढों में सड़क थी, और इसीलिए Congress की आत्मग्लानि है जो Congress के नेता इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। बहरहाल सड़कें विकास का आईना कहा जाती कही जाती हैं और अब सड़कों के इस जाल को अमेरिका से तुलना करते हुए nitin gadkari कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश की सड़कें ऐसी होंगी कि अमेरिका की सड़कें भी क्या उसके आगे नजर आएंगी। लेकिन इसी सड़क पर हो रही है मध्य प्रदेश के अंदर सियासत। इसी सियासत पर करेंगे हम बात। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं, लेकिन उससे पहले जो सवाल क्या है मध्य प्रदेश की महा डिबेट के, उन सवालों पर एक बार नजर डाल लेते हैं। तो सवाल है, मध्य प्रदेश को सौगात, Congress को क्यों है ऐतराज? पहला सवाल यह है जिसका जवाब ढूंढने की हम कोशिश करेंगे। सवाल नंबर दो, एमपी में सड़कों का जाल, Congress क्यों है बेहाल? सवाल नंबर तीन, सौगात पर सियासत बन गई है क्या आदत? इस पर भी मध्य प्रदेश की महाडिबेट में हम इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। दो मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, अभी कुछ और मेहमानों का भी इंतजार हो रहा है, लेकिन जो दो मेहमान जुड़ चुके हैं टीवी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। अवनीश बुंदेला जी हैं, Congress के प्रवक्ता हैं, और डॉक्टर आर के शुक्ला जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत। बुंदेला जी, मध्य प्रदेश की सड़कें बेहतर होंगी तो उन सड़कों पर तो आपकी गाड़ी भी दौड़ेगी, रफ्तार भरेगी, फर्राटा भरेगी, तो फिर ऐतराज क्यों है? सियासत की जरूरत क्यों आन पड़ी?
अपर्णा जी, हमको कहाँ ऐतराज है? ये तो मुझे लगता है अपर्णा जी आपको इस चीज़ का एहसास नहीं होगा, क्योंकि पत्रकारों को तो कार्ड मिलते हैं ना, तो टोल पे चलने पर आपका तो टोल लगता नहीं, लेकिन जो हम पीछे गाड़ी लगा रहे थे वो एक पत्रकार अपना टो अपना टोल पर अपना कार्ड दिखाता है और पाँच सात मिनट के लिए जद्दोजहद हमसे पूछे क्या तकलीफ होती है। और आप पता करें जो दिल, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, अरे दिल्ली से नहीं नहीं पत्रकार लोगों का नहीं लगता।
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। फास्ट टैग का जमाना है, टोल टैक्स हम भी पे करते हैं सर।
सुनिए, दिल्ली से जब आप मुंबई जाते हैं, अरे मैडम सुन लीजिए जरा आप, चलिए ठीक है, दिल्ली से आप जब मुंबई के लिए जाते हैं, जो नई जो सड़क बना रहे हैं nitin gadkari साहब, आपको मालूम उस पर कितना टोल लगेगा?
अरे कहाँ नहीं लगता सर, कैसी बात कर रहे हैं आप?
सैंतालीस सौ रुपये टोल वन साइड का, ठीक है। तो जब आप इतना टोल निकालेंगे तो जनता का तो तेल निकलना स्वाभाविक है। वो जनता जो 10 लाख की, मैं और आप अपर्णा जी गाड़ी खरीदने जाएंगे 10 लाख की, तो 10 लाख की गाड़ी पर GST, road tax, service tax सब मिला के हमको लगभग 24% उस पर चुकाना पड़ता है और उसके बाद टोल देना पड़ता है। बात सिर्फ इतनी सी है, सड़कें बनाइए, लेकिन ये टोल का जो जाल है ये थोड़ा गलत है। और जहां तक विकास की बात है देखिए, और अमेरिका की बात है, तो शिवराज जी तो आपको याद होगा, शिवराज जी खुद कह के आए थे कि यहाँ की, यहाँ से अच्छी सड़कें हमारे मध्य प्रदेश की हैं। उसके बाद क्या स्थिति हुई, स्मार्ट सिटी की 3 किलोमीटर की सड़क 18 करोड़ में बनी और वो सड़क 6 महीने नहीं खुद गई।
हम्म
इसी भोपाल की बात कर रहा हूँ।
हम्म हम्म
इनके विकास की बात ऐसी है अपर्णा जी कि आगे पाट पीछे सपाट, इनके बांध कारम जैसे बांध बनते कि बनते बनते बह जाते हैं। यही आपका स्टूडियो के बाहर आप जब देखें, एमपी नगर की स्थिति ये है कि सड़कें बनती हैं, 6 महीने नहीं चलती हैं, एक बारिश नहीं चल पाती हैं। और सबसे बड़ी बात, हम तो एक बात कहते हैं, अभी अभी जो राज्य सरकार बनी एक सौ तिरसठ सीटें लेकर, उसने जनता से कुछ वायदे किए थे, इकतीस सौ रुपये धान खरीदी, उनतीस सौ रुपये गेहूं खरीदी। इसके अलावा आप देखें उन्होंने लैपटॉप देने की बात कही थी, स्कूटी देने की बात कही थी। और तो छोड़िए, जो परीक्षाएं शिवराज जी ने आयोजित कराई थी 6 महीने पहले एम्प्लॉयमेंट सिलेक्शन बोर्ड के माध्यम से, उनके नतीजे नहीं आए अभी तक। छत्तीस हजार नियुक्तियां अभी बाकी हैं। 2019 की परीक्षा की जो रिजल्ट और उनकी नियुक्ति पत्र अभी दो हज़ार मात्र पाँच सौ उनसठ के 2024 में दिए, 5 साल बाद मात्र पाँच सौ उनसठ पीएससी की बता रहा हूं मैं। तो ये इनका विकास है। मैं तो सीधा कह रहा हूं अपर्णा जी, जो आपने अभी वादे किए थे महंगाई बेरोजगारी को लेकर, उस पर आप काम क्यों नहीं कर रहे हैं? शिवराज जी ने कहा था संविदा कल्चर खत्म कर रहा हूं, ये तो घोषणा है, जैसे घोषणा भी ये तो, अरे सुनिए,
मतलब ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि सड़कों का जाल बिछाना वो कोई सरोकार का मुद्दा नहीं है, महंगाई, बेरोजगारी, परीक्षा, छात्रों पर बात होनी चाहिए, सड़कों को इग्नोर कर दिया जाए।
नहीं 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 सुनिए सुनिए, अरे सुनिए सुनिए सुनिए, नहीं नहीं नहीं, सड़कों को बिल्कुल इग्नोर नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं ये कह रहा हूं, जो सरकार अभी बनी थी, ये ये जो घोषणा है ये केंद्र सरकार की घोषणा है, राज्य सरकार क्या करेगी? मैं कह रहा हूं राज्य सरकार अभी जिन मुद्दों को लेकर आई है दोबारा सत्ता में, उनके ऊपर आप काम करनी। फिर एक नई घोषणा, आपको मालूम किसी भी दिन आचार संहिता लग, ये तो ये तो एक घोषणा है, पता नहीं चार साल में बने, पांच साल में बने। बाकी जो विरोध की बात है मैं आपको बता दूं, विकास का विरोध क्या होता मैं आपको याद दिलाता हूं। जब राजीव गांधी जी इस देश में कंप्यूटर लेके आ रहे थे तो किसने, अटल बिहारी वाजपेयी ने बैलगाड़ी से जाके घेराव किया था संसद भवन का। और जब इंटरनेट आ रहा था उस समय भी भाजपा वाले विरोध में खड़े थे।
ठीक है, ठीक है बुंदेला जी, आपके तमाम सवालों का जवाब हम बीजेपी प्रवक्ता से लेंगे जैसे ही जुड़ते हैं वो हमारे साथ।
जब एफडीआई मन जब एफडीआई मनमोहन सिंह जी
सुमेश बेंजल जी जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं एनएचएआई के, वो भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुमेश जी, जरा मैं आपसे समझना चाहूंगी सर, सड़कों का तो जाल बिछाए जाने की बात की जा रही है, जो आज सौगात दी गई है मंत्री की तरफ से, केंद्रीय मंत्री nitin gadkari की तरफ से, कितनी महत्वपूर्ण ये सड़कें साबित होंगी जो पूरा नेटवर्क आज की इन योजनाओं के जरिए मध्य प्रदेश की जनता को मिलेगा, जरा समझा दीजिए।
नमस्कार जी।
नमस्कार सर।
ये ये किसी भी प्रदेश की और देश के विकास की सबसे बड़ी जो जड़ है, दस है, वह है सड़क। अगर किसी भी क्षेत्र में अगर सड़क का निर्माण कार्य हो जाता है तो उस क्षेत्र में बाकी सारा विकास अपने आप डेवलप होने लगता है। तो जब हमारे प्रदेश में जब सड़कों का जाल आज बढ़, बढ़ रहा है लगातार, लगभग दस हजार किलोमीटर की नेशनल हाईवे मध्य प्रदेश के अंदर बन रही है या बन गई है, तो ये हमारे देश के विकास को एक नया आयाम देंगी। और चूंकि हमारा मध्य प्रदेश सेंट्रली लोकेटेड है, इसलिए इसमें सारे स्टेट से सभी लोग का आना और जाना मध्य प्रदेश से होता है। तो जब मध्य प्रदेश सड़कों का जाल जब अच्छा होगा मैडम, तो ये हमारा देश और हमारा प्रदेश काफी अच्छी प्रगति करेगा।
हम्म। जी, तो हमारे साथ कुछ और खास मेहमान जुड़ गए हैं, उनका परिचय मैं करवा देती हूँ। बीजेपी प्रवक्ता बृजगोपाल लोया जी भी जुड़ चुके हैं, उन्हीं का इंतजार हो रहा था।
नमस्कार।
हमारे साथ जुड़ गए हैं शैलेंद्र दुबे जी भी, राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो भी जुड़ चुके हैं। आप दोनों ही मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है, आप सभी का ही स्वागत है। लेकिन बृजगोपाल लोया जी, महंगाई बेरोजगारी की बात तो करती नहीं आपकी सरकार, जब से सत्ता में आई है मध्य प्रदेश के अंदर तमाम जो वादे किए थे उन पर बात हो नहीं रही, और सड़कों की सौगात जो सेंट्रल मिनिस्ट्री का डिपार्टमेंट है उस पर आप श्रेय लेने की कोशिश कर रहे हैं। सीधा आरोप है Congress का, बुंदेला जी का।
मैं आपको बिल्कुल देखिए, बुंदेला जी ने जो कहा है मैंने सुना है, और बुंदेला जी को भी आग्रह करना चाहता हूं और आपको भी आग्रह करना चाहता हूं, जब इस मध्य प्रदेश का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, जब इस मध्य प्रदेश की सड़कें बढ़ रही हैं, तो देखिए आप समझने की कोशिश करिए, 2003 तक इसी मध्य प्रदेश में केवल 60,000 किलोमीटर सड़कें हुआ करती थी। आज 5,10,000 किलोमीटर से ज्यादा सड़कें और बेहतरीन सड़कें हैं। वो Congress के जमाने वाली सड़कें नहीं है जिसमें सड़क कम गड्ढे ज्यादा हुआ करते थे। दूसरी बात, आज पूरे मध्य प्रदेश के लिए एक बड़ी प्रसन्नता का दिन है जब 10,000 करोड़ से ज्यादा के सड़कों का काम आज मध्य प्रदेश में प्रारंभ हो रहा है। और केवल सड़कों तक सीमित नहीं है, आज 734 करोड़ से सत्ताईस रोपवे की स्वीकृति की बात भी माननीय nitin gadkari जी ने की है। और आज आपने देखा होगा कि उन्होंने भोपाल में बड़े स्पष्ट रूप से कहा कि अगर आप बड़े झील के ऊपर भी यहाँ बहुत संभावनाएं हैं, हम उन पर भी काम करना चाहते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा फिक्स है कि हम विकास और जनकल्याण दोनों एक साथ करेंगे। हमारे घोषणा पत्र की चिंता हम
लेकिन वो तो कह रहे हैं ना कि आप वाहवाही लूटने के लिए सड़कें बना देते हैं, लेकिन क्वालिटी का ध्यान नहीं देते, गुणवत्ता पर काम ही नहीं करते आप लोग।
तो क्यों, अरे मैं आपसे एक बात पूछूं, मैं आपसे देखिए, मैं आपसे फिर कहता हूं कि वाहवाही क्यों ना लूटे, यदि हम काम कर रहे हैं तो वाही वाही लूटेंगे।
अपर्णा जी, इसी भोपाल में कई सारी सड़कें अधूरी पड़ी हैं सालों से, डीआरएम ऑफिस की सड़क अधूरी पड़ी है।
आप मुझे एक बात बताइए, प्रसाद तो भैया सुन ले, सुन ले अविनीश, सुन ले, सुन ले, सुन ले, सुन ले भैया, भैया सुन ले, प्रसाद उसी के घर बढ़ता है जिसकी हम पूजन हुई होती है।
सुन रहे सुन रहे
मैं आपको फिर से बता देता हूं, Congress सरकार के दौरान का एक शिलालेख आप बता दीजिए कि कहीं मध्य प्रदेश में आपने शानदार चार लेन की सड़क बनाई हो। केवल एक स्टेट हाईवे उदय भोपाल से देवास तक बनाने का काम किया है। याद करिए, मध्य प्रदेश की जनता सब देख रही है और सब जानती है।
ठीक है
दूसरी बात, एक बात और कहता हूं, रोड इंफ्रा के साथ।
लोया जी, आपकी स्क्रीन फ्रीज हो गई है, आऊंगी आपके पास, शायद कनेक्टिविटी इश्यू है, मैं लौटूंगी आपके पास। डॉक्टर आर के शुक्ला जी भी जुड़े हुए हैं हमारे साथ। डॉक्टर आर के शुक्ला जी, सड़क पर सियासत हो रही है, कोई नई बात नहीं है, पहले भी होती आई है, लेकिन सड़कें अच्छी होंगी तो प्रदेश के विकास को रफ्तार मिलेगी या नहीं मिलेगी? या टोल टैक्स दे रहे हैं, टोल टैक्स दे रहे हैं, इसी की शिकायत हम करें।
निश्चित रूप से सड़कों का विकास गांव से लेके राजधानी या प्रदेश या देश के लिए एक महत्वपूर्ण रोल रोल अदा करता है। लेकिन साथ साथ में हम ये भी ध्यान देना होगा कि हमारे प्रदेश में टोल टैक्स की दरें बहुत अधिक हैं।
हम्म।
सरकार को चाहिए कि उस ओर भी ध्यान दे और साथ ही साथ विपक्ष को भी जो सरकार अच्छे कार्य कर रही है, है ना, उनमें सरकार का साथ देने साथ देना चाहिए और ज़बरदस्ती में विरोध के लिए विरोध की राजनीति नहीं होनी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ चूँकि एक स्वतंत्र लोकतंत्र के लिए विपक्ष का होना अनिवार्य है, अगर Congress पार्टी कोई प्रश्न प्रश्न उठाती है तो सत्ता पक्ष की ये नैतिक नैतिक जवाबदारी है कि उनका वो स्पष्ट रूप से स्पष्टीकरण दे।
हम्म।
अगर आज Congress पार्टी ने टोल टैक्स का या सड़कों का जाल का एक वो प्रश्न उठाया है तो उसका बीजेपी को स्पष्ट रूप से आके समाहित समाहित तरीके से जवाब देना चाहिए, ना कि विपक्ष को हतोत्साहित करना चाहिए। और विपक्ष को भी चाहिए कि रो, जो रोडों का निर्माण हो रहा है, सड़कों का।
जी जी, सबको अपनी अपनी भूमिका ईमानदारी के साथ निभानी चाहिए। शैलेंद्र दुबे जी, क्या सौगात पर सियासत यही है विपक्ष की आदत?
देखिए अपर्णा जी, ऐसा है, अगर मैं बात करूं डेवलपमेंट की, डेवलपमेंट के लिए सबसे जो बेसिक रिक्वायरमेंट रहती है किसी भी स्टेट के लिए, किसी भी जो है देश के लिए, वो है वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर।
आप चाहे जितने भी जो वर्ल्ड वाइड देखें, जो टॉप जो फाइव इकोनॉमी है, मैं उनकी बात करना चाहूँ, यूएस में जो आज डेवलपमेंट अगर इस लेवल का है तो उसमें जो बुनियादी जो देन है वो क्या है, वो वहाँ की इंफ्रास्ट्रक्चर की। जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी देश का या किसी भी स्टेट का स्ट्रांग नहीं होगा, मजबूत नहीं होगा, तो इंडस्ट्री कहाँ से आएगी, कैसे अट्रैक्ट होगी? तो ये बेसिक रिक्वायरमेंट है। और उसमें भी आ, हमें देखने वाली बात यह है कि जो कि मध्य प्रदेश ज्योग्राफिकली जो सेंट्रली इंडिया का हिस्सा है, सेंटर में आता है, तो जाहिर सी बात है जो रोड ट्रांसपोर्ट के लिए मध्य प्रदेश में सड़कों का बहुत अच्छा होना बहुत आवश्यक है। बिकॉज क्या है कि जो नॉर्थ से जो साउथ के लिए जो कम्यूटर जा रहे हैं, जो भी आपके कमर्शियल व्हीकल्स हैं, या फिर आपके वेस्ट से और ईस्ट की तरफ जा रहे हैं, तो मध्य प्रदेश तो सेंट्रली स्टैब्लिश होने की वजह से जो है उसका इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम होना बहुत जरूरी है।
हम्म।
और ये ऑन रिकॉर्ड्स है कि in comparison to UPA regime, जो एनडीए रिजिम में जो रोड कंस्ट्रक्शन का पर डे का जो ग्राफ है वो काफी, it is almost three times. तो जाहिर सी बात है अगर कोई चीज अच्छी हो रही है तो उसको आपको स्वीकार करना चाहिए।
nitin gadkari तो जो एनएचएआई है तो वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना रही है।
और जब हम किसी
सुमेश बेंजल जी जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर है वो जुड़े हुए हैं हमारे साथ एनएचआई के, एनएचएआई के। सुमेश जी जरा ये बताएं, सड़कों की जो गुणवत्ता है उसको लेकर Congress के सवाल है। हालांकि जब मैं इलेक्शन टाइम में मध्य प्रदेश में आ, कवर कर रही थी तो मैंने देखा कि सड़कें काफी हद तक उनमें सुधार है, बहुत आ, हमने बहुत जल्दी ट्रैवल किया है, लगातार हम डिस्ट्रिक्ट वाइज ट्रैवल कर रहे थे, लेकिन क्वालिटी को लेकर ये सवाल खड़े होते हैं कि छह महीना सड़क ठीक रहती है, छह महीने बाद ढाक के तीन पात हो जाते हैं।
ये मैडम, मैं बाकी जगह पे इस पे प्रतिक्रिया देना मेरा उचित नहीं है, पर मैं जहाँ तक National Highway Authority of India की बात करता हूँ, एनएचआई जो सड़क बना रहे हैं उसकी गुणवत्ता से आप सभी भली-भांति परिचित हैं और ऐसी कोई सड़क नहीं है जिसमें छह महीने में कभी किसी को कोई तकलीफ आई हो।
हम्म।
और आजकल अच्छी सड़क बनने के बाद लोगों का आवागमन का समय कम हो गया, पर्यावरण की जो समस्या थी उससे निजात मिली है, लोगों की गाड़ियों का मेंटेनेंस कम हुआ है और लोगों की सुरक्षा भी सुनिश्चित हुई है। अब कुछ ना कुछ हमको पाने के लिए कुछ ना कुछ टोल, टोल टैक्स के देखिए मैडम, कोई भी डेवलपमेंट के लिए बगैर कोई एक्सपेंडिचर के कोई भी डेवलपमेंट नहीं हो सकता।
और टोल टैक्स पर क्या कहेंगे सर आप?
और ऐसा नहीं है कि केवल हम टोल टैक्स किसी और आदमी से ले रहे हो, केवल टोल टैक्स उसी मैडम, उसी आदमी से लिया जाता है जो सड़क को उस फैसिलिटी का आदमी इस्तेमाल करता है। और अब आने वाले समय में, अभी तक तो ये था कि ये 60 किलोमीटर पे 50 किलोमीटर पर टोल थे, आने वाले समय में एक साल के अंदर लगभग लगभग उम्मीद है, तो मिनिस्ट्री हमारा पूरा प्रयास कर रही है कि हम लोग जो है जितनी सड़क का आप इस्तेमाल करेंगे, जितने किलोमीटर आप रन करेंगे, केवल आपको उतने किलोमीटर का ही टोल टैक्स देना होगा।
जी।
तो ये जब तक विकास के लिए कुछ ना कुछ हमको करना पड़ेगा, हमारी टाइम बचा है, हमारे
तो विकास होगा, इस्तेमाल करेंगे तो कीमत तो अदा करनी ही पड़ेगी बुंदेला जी।
करनी पड़ेगी, डेफिनेटली, वेरी करेक्ट। या
अपर्णा जी, अपर्णा जी देखिए, मैं साफ कह रहा हूँ, अभी शुक्ला जी ने भी इस बात को तस्दीक किया कि हाँ मध्य प्रदेश में टोल बहुत ज़्यादा है, पहली बात। और दूसरी बात देखिए, दुबे जी की बात से मैं एग्री करता हूँ, शैलेंद्र दुबे ने सही कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी।
आ रही हूँ जी आ रही हूँ।
देश के डेवलपमेंट में प्रमुख भूमिका निभाता है।
हम्म,
लेकिन आप मुझे बताएं, वो इंफ्रास्ट्रक्चर भाखड़ा नंगल डैम जैसा होना चाहिए जो 1955 में जिसकी नींव रखी गई थी, आज का, आज तक खड़ा है। वो इंफ्रास्ट्रक्चर कारम बांध जैसा नहीं होना चाहिए। आप देखें हमारे समय के बनाए हुए बांध, कई सारे पुल आज भी खड़े हैं, कई सारे ऐसे ब्रिज हैं अपर्णा जी देखें जिनकी अब समझ लें आयु से भी आगे निकल चुके हैं, 60 से 70 साल हो चुके, फिर भी आज खड़े। लेकिन ये कैसा विकास है? पहले मामा का विकास था, मामा का विकास हमने देखा कैसा विकास था, और तो और महाकाल लोक को भी नहीं छोड़ा, वहाँ भी हमने देखा किस तरह से आ, सारे भ्रष्टाचार हुआ। तो मेरा कहना सिर्फ इतना, मेरा कहना सिर्फ गुणवत्ता है। एनएचएआई की व्यक्तिगत बात नहीं कर रहा हूं, एनएचएआई एक अलग संस्थान है, मैं बात कर रहा हूं ओवरऑल। और देखिए जो अभी बात हो रही थी कि 60,000 किलोमीटर और 4 लाख किलोमीटर, भैया
आप कर रहे हैं बृजगोपाल लोया जी की बात। बृजगोपाल लोया जी
सुनिए, 60,000 किलोमीटर और 4 लाख किलोमीटर के मैं अंतर बता दूं। 2003 में इस प्रदेश की आबादी 4 करोड़ थी, आज की तारीख में 7 करोड़ से ज्यादा, 7.5 करोड़ आबादी है।
सर 2003 में तो मैं एमपी में नहीं थी, लेकिन आप I am sure रहे होंगे।
ठीक है, तो कॉलोनी
जरा आप बता दीजिए, क्या सड़कें वाकई इस लायक थी कि सड़कें कहलाई जा सके?
मैं देखिए अपर्णा जी, जैसी सड़कें उस समय पूरे देश में थी, देखिए सड़कें उस समय सीसी सड़कों का जाल नहीं आया था। ये सीसी सड़कें अभी कुछ साल से इंट्रोड्यूस हुई हैं तो सब जगह सीसी बन रही हैं, लेकिन ये अपने एनएचएआई के डायरेक्टर साहब बैठे ये बताएंगे कि ठीक है जो नेशनल सड़कें बनती वो अलग बात है, बाकी आप देखें जो खासकर आप देखें कॉलोनी स्तर पर नगर निगम की जो सीसी रोड बनाई जा रही हैं, भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए 3 महीने में धूल उड़ती है, भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए फिर उनके ऊपर डम्मर किया जाता है। अब मुझे बताएं, ना तो
अपर्णा जी देखिए, आपको समय देना पड़ेगा,
नहीं, सिर्फ आलोचना
वो सीसी रह
ये समय चलता है
करने के लिए आलोचना नहीं करनी है जी।
जाती ना डम्मर रह जाती।
बृजगोपाल लोया जी
जी।
देखिए मैं मैं साफ कह रहा हूं, सड़कें बहुत महत्वपूर्ण हैं अपर्णा जी, इसकी मैं विरोध नहीं कर रहा हूं,
अब देखिए वो बंद ही नहीं होंगे तो मैं मैं नहीं ऐसी डिबेट करने से अपर्णा जी
ठीक है,
लेकिन हाँ
मुझे
सुन लेते हैं, सुन लेते हैं।
उनकी गुणवत्ता महत्वपूर्ण है।
नहीं लगता कि मतलब
लोया जी, लोया जी
बिल्कुल गुणवत्ता महत्वपूर्ण है। जिन लोगों को ये बताने में बड़ा गर्व महसूस हो रहा है, हमें भी बताने में गर्व महसूस होता है कि हमारे यहाँ भाखड़ा नंगल का डैम है, परंतु उन्हें यह भी समझना पड़ेगा कि 1964 में जिस सरदार सरोवर की आधारशिला रखी जाती है उसका पूर्णता 2017 में हो पाती है। ये दुर्भाग्य था देश का कि विकास की रफ्तार क्या थी। जब Congress की सरकार 2013 तक थी इस देश में 1 लाख किलोमीटर सड़कें बनी नेशनल हाईवे की, और उसकी कैसी भैया भैया आप फिर बीच में बोलेंगे, आप ही बोल रहे।
एक बांध का उदाहरण मत ली, सरदार सरोवर का बार बार रकबा बड़ा है, कृपया झूठ पेश ना करें। और भी बांध हैं, इंदिरा सागर बांध है, और भी बांध है, बरगी डैम है, कितने सारे डैम बने।
अपर्णा जी ये नहीं चलेगा। अगर अपर्णा जी आप बस, मैं फिर से कह रहा हूँ, जिन लोगों ने कुछ नहीं किया, ग्यारह दशमलव छह किलोमीटर सड़क आप एक दिन में बना पाते थे, हम आज चालीस किलोमीटर बना रहे।
झूठ मत बोलिए बृजगोपाल जी, एक एक विषय की आप बात, एक उदाहरण लेके आप झूठ मत बोलिए। ये बगल में शुक्ला
एक साथ बोलेंगे
आपके उदाहरण के आप
जी बैठे हैं, ये बताएंगे
तो हासिल कुछ नहीं होगा।
नेशनल हाईवे थोड़ी देंगे।
बुंदेलखंड में ही कितने बांध बने हैं, राजघाट बांध है, माता टीला
नहीं अपर्णा जी, आप इनको या तो बंद करिए या नहीं, मैं डिबेट
बुंदेला जी, बुंदेला जी, आपने अपना पूरा समय लिया, अब उन्हें बोलने दीजिए।
बांध है, कितने डैम बने हैं। हाँ, झूठ ना बोलें।
नहीं, ये झूठ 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 बोलेंगे तो मुझे बोलना पड़ेगा अपर्णा जी।
नहीं नहीं, ये इनका, अरे आपका झूठ तो पकड़ा जा चुका है, इसीलिए तो जनता आपको नकार रही है।
नहीं नहीं नहीं, हमारा झूठ नहीं पकड़ा गया, झूठ आपका पकड़ा गया।
झूठ किसका है? जो लोकतंत्र में जनता तय करेगी, एक परिवार तय नहीं करेगा।
क्या आप एक बाँध का उदाहरण कोट कर रहे हैं? मुझे पता है कारम बाँध क्यों फूटा 400 करोड़ की लागत से?
मैं फिर से कह रहा हूँ अपर्णा जी, ये डिबेट, ये डिबेट जो आप कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि इसमें, इसमें
400 करोड़ की लागत का कारम बाँध बनते बनते क्यों फूटा? जवाब दे दो आप मुझे।
नहीं, एक साथ मत बोलिए प्लीज,
जनता को कुछ लाभ मिलने वाला है।
2021 की बाढ़ में दतिया जिले में नौ पुल क्यों बह गए, तीन बाँध क्यों बह गए, बताइए आप, जवाब दीजिए, ऑन रिकॉर्डेड है।
ये इनको अकेले को बोलने तो आपने गलत गेस्ट जोड़ लिए पांच।
शांत हो जाइए। आप दो ही मेहमान नहीं है ना इस पैनल में। बुंदेला जी, आपने पूरा समय लिया ना, मैंने आपको रोका ना किसी और ने आपको टोका। अब बृजगोपाल लोया जी पर अगर आप आरोप लगा रहे हैं उनकी सरकार पर, तो सब जवाब तो सुन लीजिए। लोया जी अपनी बात कंप्लीट कीजिए, फिर मैं आगे बढ़ रही हूँ।
मैं बताता हूँ, इस देश में 2013 तक इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण की स्पीड क्या थी? 11 किलोमीटर सड़कें प्रतिदिन बनती थी। हमने कभी नहीं कहा कि इस देश में कभी कुछ नहीं हुआ, परंतु यदि आज 40 किलोमीटर प्रतिदिन बन रही है और वो भी शानदार बन रही है, जो 100 से 150 साल चलेंगी, तो उसको अप्रिशिएट करना Congress की जिम्मेवारी है। एक बात, जिस बार बार जिस टोल की बात करते हैं, और अभी ये बुंदेला जी कह रहे थे कि मध्य प्रदेश में ज्यादा है, किस प्रदेश में कम है? सभी नेशनल हाईवे की टोल दरें पूरे देश में एक सी है, एक बराबर है। दूसरी बात मैं कहता हूं, ये, ये तरीका कौन खोज कर लाया था? ये माननीय दिग्विजय सिंह जी लाए थे। आपको याद होगा देश में पहली बार बीओटी के आधार पर सड़कें बनाने का काम हुआ। हमने तो उसका विरोध भी नहीं किया, क्योंकि हम राजनीतिक विरोध किसी विकास के काम को रोकने के लिए नहीं करते जो Congress करना चाहती है। दूसरी बात, केवल सड़क के कारण बात नहीं करिएगा, लॉजिस्टिक को कितना बड़ा फर्क आया है। मध्य प्रदेश का जो कृषि उत्पादन है, अगर वो 23% से बढ़ा है, उसमें सड़कों की भूमिका है। यदि मध्य प्रदेश का गेहूँ आज दुनिया के 100 से ज्यादा देशों में जाता है, उसमें सड़कों की भूमिका है। यदि मध्य प्रदेश का चावल आज एक सौ अट्ठावन देशों तक जा रहा है, तो उसमें सड़कों की भूमिका है। और ये सड़कें यदि आपके समय अच्छी,
अरे बुंदेला जी कहाँ जा रहे हैं आप?
यदि ये सड़कें आपके समय अच्छी होती तो निश्चित,
अवनीश बुंदेला जी ने पैनल छोड़ दिया बृजगोपाल, बृजगोपाल लोया जी।
देखिए मैं आपसे फिर कह रहा हूं, देखिए सत्य सुनने का साहस नहीं है, उन्होंने अपनी बात कही और वो चले गए। अब यही तो Congress के साथ दुर्भाग्य है कि
नहीं नहीं, उनकी खाली कुर्सी दिखा दीजिए, दिखाई दिखाइए उनकी खाली कुर्सी जी।
जी। अब आप मुझे एक बात बताइए, वो बीच में इंटरप्ट कर रहे थे, इसके बाद भी हम लोग उन्हें सुन रहे थे, परंतु उन्हें झूठ बोलना है, उन्हें अपना एक एजेंडा सेट करना है, तो एजेंडे से राजनीति नहीं होती।
नहीं, यही यही मैं कहती हूँ कि सिर्फ आरोप लगाने के लिए आरोप मत लगाइए ना।
राजनीति के लिए
आते ही Congress के प्रवक्ता हावी हो जाते हैं, ये कहने की कोशिश करते हैं कि भाई आप सुनती नहीं है, इसलिए मैंने उन्हें पूरा मौका दिया कि वो सुने, लेकिन मैं बढ़ रही हूँ आगे।
नहीं, देखिए आपने, आपने आपकी कोई असुविधा नहीं है, मैं आपसे फिर कहता हूं सर्वाधिक समय उन्होंने लिया है, परंतु समस्या ये है कि जब भी Congress को आईना दिखाया जाता है तो Congress इसी तरह मैदान छोड़कर भाग जाती है। ये Congress की आज की समस्या नहीं है, स्थायी समस्या है।
आईने में उन्हें शक्ल पसंद नहीं आती है लगता है। ठीक है शुक्ला जी, शुक्ला जी, शुक्ला जी, सियासत होती ही रहेगी, सियासत करने के लिए सियासत करते ही रहेंगे, या किसी अच्छी बात पर कभी सत्ता पक्ष विपक्ष की, कभी विपक्ष सत्ता पक्ष को सराहेगा भी? क्या हम उस दौर से बहुत आगे निकल चुके हैं अब?
देखिए, विकास पे किसी भी प्रकार की राजनीति नहीं होना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी और स्पेशल रूप से माननीय nitin gadkari जी की जो छवि है देश में अच्छे राजनेता की है, वो जो वादा करते हैं उसको पूरा करते हैं। लेकिन साथ साथ में निश्चित रूप से बीजेपी को ये भी देखना पड़ेगा कि कहीं न कहीं प्रदेश में गुणवत्ता से संबंधित शिकायतें आती हैं। शाम को अगर कहीं रोड बनती है तो वो सुबह उखड़ी मिलती है, तो है ना, गुणवत्ता पे ध्यान देना बीजेपी का दायित्व है। और विकास पे Congress को राजनीति ना करे।
बिल्कुल गुणवत्ता को लेकर जो शिकायतें आ रही हैं उन पर भी ध्यान देना होगा। जो महंगा टोल टैक्स अदा करना पड़ रहा है उसको भी, उस पर भी ध्यान देना होगा, क्योंकि जो गरीब आदमी वहां से सफर करता है, जो नौकरी पेशा आदमी सफर करता है, उसके लिए वो टोल टैक्स जो बढ़ी हुई कीमतें हैं देना भारी पड़ जाता है, भले ही सफर कितना भी आसान क्यों ना हो रहा हो, सड़कें कितनी अच्छी क्यों ना बन रही हो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का इस पैनल में शामिल होने के लिए। मध्य प्रदेश की महा'डिबेट में सवाल लगातार हमने ढूंढने की कोशिश की कि किस तरह से सड़कों का जो जाल बिछाया जा रहा है उसको लेकर जहां बीजेपी अपनी वाहवाही कर रही है, लेकिन Congress का तंज कि सिर्फ टोल टैक्स वसूलने के लिए ये सड़कें बना रहे हैं। खबरें लगातार जारी हैं, आप जुड़े रहिएगा।